दोस्तों आप देख रहे हैं बाबा दर्शन नियूज 23 जुलाई दो हस्दार देश 24 का बज़क भारस सरकार ने जारी किया उस बज़क में बिहार और अंध्र परदेश के लिए काफी अच्छा रहा जुके सरकार बचाने के लिए मोदी सरकार ने ये बज़ट दिया है लेकिन बिहार के लोगों से जब बैजानने की कोशिश किया तो किसी ने कहा कि बिहार को सिर्फ छुल छुलना मिला है कोई बज़ट बिहार के लाइक नहीं है लेकिन कुछ लोगों ने कहा कि नहीं बिहार को बजट अच्छा मिला है और जिस तरीके से इंफ्राइस्ट्रक्चर से लेकर गया में कोरिडॉर का निर्माण और पक्सर में दो लाइन का गंगा पर पुल और साथी साथ तीन एक स्ट्रेस्वेग पर जो है मुहर लगी है लेकिन लोगों ने अपनी अपनी पर्तिक्र आए द है सुनते हैं लोगों ने क्या का है 2023 का जो बजट आया है उसमें बिहार के लिए आपके क्या रहा है बजट जो आया है सर बिहार के लिए बहुत अच्छा बजट साबित हुआ है वरका वज़ाई यह है कि गड़्बंदन की सरगार बनने से बिहार वासियों को बहुत अच्छा बजट मिला है और आशा है कि ये बजट के अनुसार बहुत बढ़ीया काम होगा विकास आएगा आपको बिहार में और हमारी मांग बस एक और है कहने की कि अगर सासाराम में इसका बजट का कुछ फैदा नजर आए जैसे मेडिकल कॉलेज बन जाए क्योंकि शेर साकी नगरी है पुराना शहर है और हमारे माननी तो हमारा भी नागरी कोने के नाते हमारा यह राइड बनता है कि हम भी यही आवाज उठाए कि हमारे शहर में एक बढ़ियाँ चिकित साले बढ़ियाँ बने बजट में आपकी क्या राया है जो 2023 का बजट आया है भारास सरकार का बजट आया है बिहार के लिए बहुत इच्छा है लेकिन घरीबों के लिए कुछ नहीं मिला ये शिकायत भी है और दूसरा सासा राम में एम्स की ज़रूरत है मेडिकल कॉलेज की जुरूरत है इस पर ध्यान दिया जाए रधान मंतिर से मैं अनुरोज करता हूँ कि उसको विशामने लाए बजट 2023-24 जो भारास सरकार ने किया है उसमें आपकी क्या रहा है बजट तो बहुत उच्छा है विए आरकलिहार से लेकिन सासा राम में मेडिकल कॉलेज यहां के लिए मेडिकल कॉलेज भारास सरकार का 2023-24 का जो बजट है उसमें आप क्या कहेंगे बिहार के लिए देखिए बिहार के लिए जो बजट कहा जा रहा है कि यहां पैकेज दिया गया है तो या भेद भावला पैकेज है और बियार को पर्धान मंत्री जी अपनी कूरसी बचाने के लिए बिहार को पेकेज दिये हैं, वो अभी एक जून जूना दिखाया गया है, आज जो देश और परदेश की सिती है, आज देश में महंगाई, बेरज़गारी, किसानों की समस्या, छोटे-छोटे बेपारियों की समस्या, यह कैसे दूर होगी, इस पर कोई इनका कोई बीचार न बिहार के लिए जो दिया गया है, वह बच्चे को जून जूना दिखाया गया है, वह जून जूना दिखाया गया है, तो 2023-2024 का जो बजट आया है भारास सरकार का, उस पर आपके क्या परतिकरिया है, देखे बिहार को इसले बार से अच्छा मिला है, बजट में जगा रखा गया है, लेकिन जो विशेश राज का दर्जा जो नहीं मिला, विशेश राज के दर्जा मिला जीए, तो कहने का मतलब ह बजट में जीरा के समान है, बिहार के लिए बजट पिच्छा हुआ अच्छे थे हो बाहर के लिए ज्यादे पैसा मिला हुआ, और सुखार के लिए जो दशनी बिहार के लिए उसके लिए कुछ पैसा नहीं मिला है, ना विकास के लिए उतना पैसा मिला है, लेकि पहले से तर साशाराम के लिए कुछ कोई खास नहीं है जो की मिलना थैए था तक कुछ मेडिकल कॉलेज वगरा चाहिए जी बिल्कुल मेडिकल कॉलेज के साथ सचाहिक यहां चाहिए चाहिए और यहां सब जगह नहर का पादि नहीं कोटता है इसलिए दच्री बिहार को विशेश सरक और सासाराम के लिए कुछ यहां इतना बड़े बड़े उदूख कुंत वह लेकिन इस तरफ कोई भी सरकार का चाहिए इस तरफ को जो मिलता है लिकिन यहां का मुलूबूत यहां दुश्यार को बड़ा बड़ा उज्यों जो पहम लएक उदिशा में कोई भी विजट पर क्या कहेंगे देखिए बड़े बड़े मिलाज उलाकर तो अच्छा है लेकिन अभी मध्यम बर के और ध्यान देनी किया हो सकता है और सासाराम के लिए खास करके आई इटा जो बहुत यहां के लिए निकानता हो सकता था इस बड़े नहीं दिया गया है तो हजार तेईस चोबिस का जो बजट है उस पर क्या कहेंगे अगर्ट बिनकुल पिहार के लिए यह एक जुझना साविक हो गया इसलिए कि इसमें नहीं गरीबों का कोई बजट है ना है कोई महिलाओं की लिए पजबज़ट है ना युवाओं के लिए है ना जैपों यानि कि विर्धालों के लिए, ये शिर्फ और सिर्फ रोडवे का 50% बज़ेट जो है और थावन हजार 900 करोड का जो मामला है, ये सिर्फ रोडवे, तो रोडवे से विहार के विकास नहीं हो सकता है, विहार के विकास के लिए आपको स्वास्त में देना होगा, सिक्षा में देना होगा, महिलाओं के विकास में देना होगा, विजहाओं के विकास के लिए देना होगा और बालक और बालिकाओं के लिए देना होगा अगर आप इस वीडियो को फेस्बुक पर देख रहे हैं तो फेस्बुक पेज को लाइक कीजे और वीडियो को शेर कीजे अगर आप इस वीडियो को यूटुब पर देख रहे हैं तो यूटुब चैनल को सब्सक्राइब कीजे और घंटी के आइकॉन को दबाईए